ग्रीटिंग्स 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 मेरी प्यारी वी फैमिली सारी दुनिया से। मैं आपका अपना चीफ, स्वागत है आप सभी का वीक नंबर 24 में। मैं जस्ट लैंड हुआ हूँ वापस बहुत ही ब्यूटीफुल कंट्री मलेशिया में। ओके, बहुत ही अनबिलीवेबल तीन से चार हफ्ता गुजरा है। स्विट्जरलैंड से शुरुआत हुआ था अचीवर्स के साथ, blue diamond star, diamond star, platinum champions, V partners, Q I directors, और उसके बाद मुझे और जे आर को ये प्रिविलेज और ऑनर मिला कि हम ट्रैवल कर सके बुदापेस्ट, बर्लिन और पोलैंड भी, और वन एंड ओनली दातो श्री विजयेश्वरन के साथ और उनके अमेजिंग वाइफ दातिन सी उमायल के साथ। हमने शादी भी अटेंड किया जापा की बेटी का, ओके, जो कि पोलैंड में था। बहुत ही शानदार सेरेमनी था। ओके, हम घंटों और घंटों और घंटों बिताए। Okay okay, shut up listen and do mode में, ओके, एम टी एम टी और कप, और हमने सीखा द ग्रेट वंस के साथ। और अभी मैं वापस आ चुका हूँ बैक टू मलेशिया। मुझे नहीं पता कितना समय हुआ है अभी, ओके, पता मुझे पता नहीं कि मैं सोया हूँ कि नहीं सोया हूँ, बट लेकिन मैं फ्रीकिंग जागा हुआ हूँ क्योंकि ये वीक नंबर 24 है दोस्तों, ये 2023 है, हमारा 25वीं सालगिरह भी है। ऑलराइट, दो वीक ऑन होने वाला है इस साल और मैनचेस्टर सिटी जीत चुका है तीन trophies, premier league, FA club और चैंपियंस लीग। दोस्तों मैं बहुत, हम लोग बहुत प्राउड और डायरेक्ट सेलिंग पार्टनर है एमसीएफसी का 10 सालों के लिए। सिंपली अनबिलीवेबल दोस्तों। ओके, मुझे बस यू नो मुझे बस वो फील हो रहा है कि हमारा ये शानदार साल होने वाला है क्यूनेट के हिस्ट्री में। ओके दोस्तों, तो दोस्तों मेरा मैसेज इस हफ्ते ओके बहुत सिंपल है, ठीक है। आ, ये दो हफ्ता जब मैं दातो श्री विजय के साथ बात कर रहा था, सुन रहा था उनका, ओके, और वन वन सेशंस जब हो रहा था जे और मुझे जब मेरे साथ हो रहा था उनके साथ, ओके, तो एक ही समझ में आया मुझे अल्टीमेटली कि जो भी हम कर रहे हैं या फिर जो भी आप कर रहे हैं, आपके गोल, आपका फाइनेंशियल फ्रीडम का, ओके, मुझे ये समझ में आया कि आपको एक अच्छा टीम बनाने का ज़रूरत है। ओके, और एक चीज़ जो दातो श्री विजयेश्वरन ने बनाया है 25 सालों में कि वो एक बहुत ही शानदार टीम बनाया है। कॉर्पोरेट भी, जो क्यू आई डायरेक्टर्स हैं, क्यूनेट चीफ्स हैं, वी चीफ्स हैं, और जो वी पार्टनरशिप्स, जो ए वी पीज, ओके, जो वी काउंसिल्स हैं, जो वी एलिट लीडर्स हैं, कोर इन सर्विस जो अलायंस होते हैं, राइट, और वो स्पेशलाइज्ड हैं बिल्डिंग टीम्स के लिए, राइट, क्योंकि वो एक चीज़ समझ गए हैं डे वन से कि आप कभी भी कोई भी चीज़ या ग्रेटनेस अचीव नहीं कर पाएंगे अकेले, अपने अकेले दम पे। ये और ये फैक्ट है दोस्तों, राइट। अगर आपको एक मैक्स आउट किंग या मैक्स आउट क्वीन बनना है, अगर आपको यू नो अचीव करना है फाइनेंशियल फ्रीडम इस, आ, इस इंडस्ट्री में, नेटवर्क मार्केटिंग में, आपको एक शानदार टीम बिल्ड करने की ज़रूरत है। और, और अगर आप अभी भी बिजनेस स्टार्ट किए हैं और आप मुझे पूछें कि वो क्या टीम है, ओके, कि सबसे पहले आप बिलोंग करते हो एक टीम में, लेकिन उसके बाद आपको खुद का टीम बनाने का ज़रूरत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ डेफिनेशन का, जो कि ये टीम का T A E A M right तो आप मुझे ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि मैंने देखा ग्रेट वंस को, दातो शिवेश्वरन और जापादास बिस्मार्क को, जब वो अपना टीम को बिल्ड किए, मैं मैनेज किया था उनको डुप्लीकेट करना, ताकि मैं मैनेज कर सकूँ अपना शानदार टीम बिल्ड करने के लिए पच्चीस सालों में राइट और मैं you know जब मैं फ़्लाइट में था उनके साथ बर्लिन सॉरी जूरिक जूरिक से दुबई दुबई से के ओके तो मैं बस एक ही चीज़ सोच रहा था, बस एक ही टॉपिक के ऊपर कि दैट्स इट आपको सीखना है ओके कि आप कैसे आप एक टीम को बिल्ड करो, आपको सीखना पड़ेगा किस तरह से एक टीम को बिल्ड किया जाए सक्सेस आपका ही होगा दोस्तों राइट तो मैं चाहता हूं कि आज मैं कुछ शेयर करूं जो कि मैंने सीखा है ग्रेट वन से ओके कि क्या चाहिए आपको एक पावरफुल टीम बनाने के लिए। तो पहले पहले इस बात पे राज़ी होते हैं ओके कि अगर आप सीरियस हैं ओके जो डेस्टिनेशन है फाइनेंशियल फ्रीडम का, जहाँ तक आपको पहुँचना है, अगर आप सीरियस हैं, आप अपना खुद का नेटवर्क को बिल्ड करने के लिए, तो जो फंडामेंटल चीज़ है आपको समझने की ज़रूरत है और अचीव करने की ज़रूरत है कि आपको एक बहुत बढ़िया टीम बिल्ड करने का ज़रूरत है ऑलराइट इसका मतलब लोग। तो पहला चीज़ जो आपको करने का या फिर समझने का ज़रूरत है, इसका पहले कि आप ये टीम बिल्ड करो ओके आपको एक क्लैरिटी की ज़रूरत है कि आप जा जा कहाँ रहे हो। देखो 25 साल you know दातो शिवेश्वरन को एकदम एब्सोल्यूट क्लैरिटी था, वो 25 साल का प्लान था उनके दिमाग में, और वो डेफिनेटली बहुत सारे चैलेंजेस आए उनको, अप्स एंड डाउन्स आए, लेकिन वो वो अचीव किए 25 सालों का का प्लान ओके ताकि वो बने fastest growing most unbelievable network marketing company सारे दुनिया में ऑलराइट और आज के दिनों में जो कि ग्लोबलाइज्ड है पूरी तरह से, तो आपको क्लैरिटी चाहिए ओके ताकि आप पहले भी ये आपके दिमाग में क्लैरिटी होना चाहिए जब तक आप ये बिजनेस बिल्ड करो, टीम को बिल्ड करो कि आप कहाँ तक जाना चाहते हो। तो एग्जाम्पल मैं दूं आप सभी को, तो अगर आपको क्लैरिटी चाहिए कि मान के चलिए कि आपको दो सौ पचास डॉलर कमाना है एक हफ्ते में, या फिर 250 यूएस एक महीने में कमाना है, ये आपका गोल है कि ये मेरा अल्टीमेट गोल है, मुझे 250 यूएस डॉलर एक, एक मंथ में चाहिए और मैं कंप्लीटली सेटिस्फाई चाहिए। लेकिन इसके लिए आपको टीम का ज़रूरत नहीं है, आप आराम से रिटेल करोगे ना, अगर आप बेचोगे एक, एक घड़ी या फिर क्यूबिया या फिर चीप एंड एंड राइट, या फिर एक you know एक होम प्योर या फिर एयर प्योर, आप क्वालिफाई कर सकते हो इस तरह से 250 डॉलर कमा सकते हो। तो आपके दिमाग में क्लैरिटी होना, स्पष्टता होना ज़रूरी है कि आपको चाहिए क्या, राइट, आपका डेस्टिनेशन क्या है। और इस केस में आपको एब्सोल्यूट क्लैरिटी की ज़रूरत है कि आप यहाँ पे नहीं आए हो 250 डॉलर कमाने के लिए बस, आप यहाँ पे नहीं आए हो कि बस आप ट्राई करने वाले हो नेटवर्क मार्केटिंग को या फिर उस इसको एक हॉबी की तरह ट्रीट करने वाले हो। मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आपको हॉबी करना है तो एक गोल्ड फिश खरीदी खरीदिए, उसको एक, एक, एक उसको पॉट में डालिए, उसको चीज जिमी बुलाइए, ओके राइट। आपको एक एब्सोल्यूट क्लैरिटी चाहिए जब आप ये मैसेज देख रहे हो, वेडनेसडे मैसेज, आप यहाँ पे हो, ऑल राइट।
आप यहाँ पे आए हो अचीव करने के लिए, जो ग्रेटनेस है नेटवर्क मार्केटिंग का, आप यहाँ पे ऊंचाइयों को छूने के लिए आए हो, मैक्स आउट करने के लिए, ब्लू डायमंड बनने के लिए, राइट? तो you know आप मुझे मत पूछिए कि कितना कितना समय लगेगा, आपको वो क्लैरिटी चाहिए। आपको जानने की ज़रूरत है कि आप कहाँ तक पहुँचने वाले हो तीन, पाँच या फिर सात सालों में। आप मेरी बातें समझ रहे हो दोस्तों? आप इस बिजनेस को ज्वाइन नहीं किए हो या फिर साइन अप नहीं किए हो कि बस मजाक मस्ती में, राइट? आप ये अगर मैं बोलूँ आपसे कोई सीरियस एंटरप्रेन्योरशिप है, आपको क्लैरिटी चाहिए कि कहाँ तक जा रहे हो आप। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्लैरिटी चाहिए, आपको एक बड़ा टीम चाहिए उसके लिए, ऑलराइट। तो दूसरा क्लैरिटी चाहिए कि आपको कमिटमेंट, ओके, आपका जो कमिटमेंट लेवल है, ओके, अगर आपको एक बढ़िया टीम बनाना है तो आपका कमिटमेंट लेवल हमेशा हमेशा ज़्यादा होना चाहिए, राइट। अगर मैं बोलूँ कि मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ, ऑलराइट, लेकिन जब मैं दातो श्री के प्रेजेंस में रहता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं एक, एक लूज़र हूँ कभी कभी। मुझे लगता है कि मैं बहुत लेज़ी हूँ, क्योंकि वो उन्होंने एक बेंचमार्क को सेट किया है कमिटमेंट का, डेडिकेशन का, कठोर परिश्रम का, बहुत ही बड़े लेवल में, और वो कभी भी वो बॉल को नहीं गिराए हैं। वो सबसे ज़्यादा मेहनती इंसान है, ओके, जो कि अगर मैं बोलूँ कि ऐसे इंसान जो कि मैं जिसको मैं रिस्पेक्ट करूँ सारी मेरी ज़िंदगी भर में, क्या मेरी बात समझ रहे हो दोस्तों? तो आपको एक एब्सोल्यूट क्लैरिटी की ज़रूरत है कि जब आप बाहर जाओगे एक टीम को बिल्ड करने के लिए, बाकी लोग को आगे बढ़ाने के लिए, आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका कमिटमेंट लेवल हमेशा बाकी सबसे ज़्यादा होना चाहिए, because monkey see monkey do, leadership okay बस एग्जाम्पल से ही साबित होता है। तो आपको आपको रिव्यू करना पड़ेगा आपने रिव्यू आप, अपने कमिटमेंट को। आप पूछिए अपने आप से कि आप सच में कमिट कमिटेड हो इस बिजनेस के लिए, राइट? क्या आप इसको सबसे ऊपर में प्रायोरिटी लिस्ट में रखते हो? तभी आप लोगों को इनवाइट कर सकते हो आपकी टीम का पार्ट बनने के लिए। बिकॉज अगर मुझे फॉलो करना है आपको, तो मेरा पहला क्वेश्चन आपसे ये होगा कि मैं आपका कमिटमेंट को एवेल्युएट करूं, ओके, कि आप कितना सीरियस हो, राइट, कितना समय आप ये बिजनेस को दे रहे हो। क्योंकि आप मुझे फुल टाइम जाने के लिए नहीं बोल सकते हो अगर आपका फुल टाइम माइंडसेट नहीं है। आप मुझे नहीं बोल सकते हो कि आप सारा दिन भर काम करोगे अगर आप दिन भर नहीं काम कर रहे हो। तो मेरा बातें समझ रहे हो आप दोस्तों, राइट? तो आपको क्लियर डेस्टिनेशन आपको पता करना जरूरी है हाईएस्ट लेवल ऑफ कमिटमेंट के साथ, ऑलराइट। तो अगर आपको एक बढ़िया टीम बनाना है तो आपको ये दिखाने की ज़रूरत है फंडामेंटली कि आप वो सही बंदे हो उनको लीड करने के लिए। बस बातों ही में बातों में ही नहीं, लेकिन आप कैसे ज़िंदगी जी रहे हो, आप आप क्या हो, आपके वैल्यू सिस्टम क्या है, आपका डीएनए क्या है, एक हस्बैंड के तौर पे या फिर एक वाइफ के तौर पे, wife, son, okay, upline, downline, चाहे वो जो भी हो, आप रिस्पेक्ट डिमांड नहीं कर सकते अपने टीम के साथ। लेकिन अगर आप अपने अगर अपलाइन को रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो, राइट, एक अनकंडीशनल लेवल तक, क्या आप मेरी बात समझ रहे हो दोस्तों? अगर आप रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो मुझे, अगर मैं जापा को रिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूँ तो आप मुझे रिस्पेक्ट नहीं करोगे, और ये फैक्ट है। क्या मेरी बात समझ रहे हो दोस्तों, राइट? तो आपको ये दिखाने की ज़रूरत है कि आप वो सही बंदे हो उनको लीड करने के लिए। और ये जो जो एसेंस है ओके नेटवर्क मार्केटिंग का, ये कोई ट्रेडिशनल बिजनेस नहीं है। हम कोई कुछ चीज़ बेच नहीं रहे कुछ दुकान में बैठ के ओके जहाँ पे अगर बोल मैं ये शब्द यूज़ करना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मतलब बहुत ही लो मॉरल होता है इंडिविजुअल जो बैठे रहते हैं राइट फिर भी आप बेच सकते हो चीज़ों को ओके मैं देखता हूँ लोगों को मतलब आप वहाँ पे सोचते नहीं वो कौन बंदा बेच रहा है, शायद क्रिमिनल भी हो सकता है कंप्लीट यूजलेस हस्बैंड वाइफ डॉटर कुछ भी हो सकता है। कंप्लीट कंप्लीट भी ओके मैं बोल बोल नहीं रहा हूँ सेंसर इशू हो गया यहाँ पे ओके तो फिर भी आप उनको पसंद करते हो, आप फिर भी उनको पैसा देते हो राइट लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग इस तरह काम नहीं करता दोस्तों राइट आपका जो वैल्यू सिस्टम है, वो फंडामेंटली इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको एक स्ट्रॉन्ग टीम बिल्ड करने में हेल्प करेगा राइट क्योंकि वो कुछ खरीद नहीं रहे हैं आपसे, वो आपको फॉलो कर रहे हैं लंबे समय के लिए, वो एक्चुअली आपके ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं अपने सपने के ऊपर, उनका अपने फैमिली के ऊपर राइट अपने फ्यूचर के ऊपर। इसलिए आपको एक वैल्यू सिस्टम की ज़रूरत है ताकि वो आपको रिस्पेक्ट करे और आपका जो वैल्यू सिस्टम जो है वो कंसिस्टेंट होना चाहिए। मैं दातोशी को रिस्पेक्ट करता हूँ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्योंकि वो पुराना नेटवर्कर हैं, सिर्फ इसलिए नहीं कि वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, बट उनके वैल्यू सिस्टम के कारण रिस्पेक्ट करता हूँ। वो अपने वैल्यू सिस्टम के प्रति ईमानदार है जितना मैं जानता हूँ, राइट और वो रिस्पेक्ट मैं उनको करता हूँ और इसलिए मैं बहुत प्राउड हूँ कि मैं इस टीम को पार्ट हूँ, राइट इसलिए मैं उनको फॉलो करता हूँ। तो अगर आपको एक टीम बिल्ड करना है तो आपको ये कन्विंस करने की ज़रूरत है बाकी लोगों को कि आप सही बंदे हो, ताकि वो आपको फॉलो करें, क्योंकि वो उनके पास बहुत सारे चॉइसेस हैं, आपको क्यों फॉलो करेंगे वो? ओके आपको कन्विंस करने की ज़रूरत है कि आप वो सही बंदे हो और आपको सही बंदे होने की ज़रूरत है। भूल जाइए अपने पास्ट को, हो सकता है आप एक कंप्लीटली यूजलेस मोरन हो, लेकिन यू सुंदरता है इस लाइफ का कि आप अब जो रीसेट बटन को दबा सकते हो कभी भी अपने पॉइंट ऑफ लाइफ में। मैं 26 27 ईयर्स में मैंने वो बटन दबाया और मैं अपने ज़िंदगी एक, एक बहुत ही शानदार सफ़र का शुरुआत किया और, और उस पर वो रिस्पेक्ट कमाया मैं। और दूसरा पॉइंट जो है, उनको समझने की ज़रूरत है कि वो प्रायोरिटी है आपके लिए, उनको प्राथमिकता आप दे रहे हो, राइट ओके ये एक फैक्ट है। अगर मैं बोलूँ आप सभी को कि आपके डाउनलाइन का जो सक्सेस ज़्यादा ज़रूरी होना चाहिए आपके सक्सेस से, और उनको जानने की ज़रूरत है, उनको फील करने की ज़रूरत है और उनको विश्वास करने की भी ज़रूरत है, और ये सच्चाई से ही होगा। ऑलराइट ये अभी सुबह के दो बज रहे हैं, मैं ट्रैवल करके आया ओके दो दिन पहले ही, राइट और एक पूरा दिन भी, और मैं यहाँ बैठा हूँ एक बुधवार में वेडनेसडे मैसेज में, ओके जस्ट मैंने बात किया था तो से, वो कभी कॉल किए थे, क्योंकि आपका सक्सेस मेरा प्राथमिकता है, राइट ये फैक्ट है। इसलिए मैं आपका अपना चीफ हूँ, मैं रिप्रेजेंट कर रहा था तो को जापास बिस्मार्क को। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं दोस्तों? राइट तो आपको ये दिखाना पड़ेगा और सिंसियर सिंसियर दिखाना पड़ेगा कि जो सक्सेस है आपके टीम का, टीम मेंबर्स के, वो ज़्यादा ज़रूरी है आपके अपने सक्सेस से, और तब आप अपने टीम को बिल्ड करना की शुरुआत करोगे। समझ रहे हो दोस्तों? और दूसरा पॉइंट कि आप जब ये टीम बिल्ड कर रहे हो मुझे नहीं पता कि आ, पता नहीं मेक सेंस करेगा कि नहीं ओके आपको थोड़ा डिस्टेंस बनाना पड़ेगा लेकिन फिर भी डिस्टेंस बनाना नहीं पड़ेगा ओके आप आपको वो एक्सेस कर सकते हैं आप आप तक पहुँच सकते हैं लेकिन इतना पॉइंट भी नहीं पहुँच जाना चाहिए कि वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल बन जाए और you know इतना ज़्यादा फेमिलियर हो जाए कि वो आपका बात ही नहीं माने राइट क्या मेरा मेरी बात समझ रहे दोस्तों? आप एक्सेसिबल होने चाहिए आप प्रेजेंट होने चाहिए आप वहाँ पे होने चाहिए उनके साथ। अगर आपको टीम को बिल्ड करना है आपका आपका टीम को फेथ होना चाहिए कि आप रहोगे हमेशा सिर्फ बर्थडे में नहीं गुड मॉर्निंग मैसेज लिखने के लिए नहीं या फिर फनी जोक्स के लिए नहीं या फनी वीडियोज़ के लिए व्हाट्सएप में राइट लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि आप उनके साथ ख़राब दिनों में रहो ओके कंपेयर टू अगर आप अच्छे दिनों के साथ ओके कि मैं विश्वास करता हूँ इस चीज़ पे कम्प्लीटली ओके कि शायद मैं आपका बर्थडे भूल जाऊँ शायद आपका सारा जो फन एक्टिविटीज़ में ज्वाइन नहीं करूँ लेकिन आपके ख़राब समय में आपके साथ रहूँगा। दाता विजय सर मुझे ये ट्रेन किए हैं मुझे बिल्ड किए हैं ओके चाहे कुछ भी चैलेंज आ गया है इसी चीज़ के ऊपर राइट और ये फंडामेंटली ज़रूरी है राइट कि आप उनके साथ रहो ताकि वो आप पे भरोसा कर सके आप पे ट्रस्ट कर सके इस तरह से आप अपनी टीम को बिल्ड कर पाओगे। जितना ज़्यादा आपके ऊपर वो फेथ करेंगे ताकि वो बुरे समय में आप उनके साथ हो उतना ज़्यादा वो आपके साथ you know आपके साथ रहेंगे और बड़ा टीम बिल्ड होगा आपका राइट और नेक्स्ट सबके खराब और अच्छे भी होते हैं। उनको अकेला मत छोड़ो जब उनका खराब हफ्ता हुआ है ऑलराइट अगर मैं आप सभी से बोलूँ कि बहुत सारे लोग परफॉर्म कर रहे थे तीन साल पहले लेकिन अभी परफॉर्म नहीं कर रहे कोई भी कारणवश लेकिन उनको डिसरिस्पेक्ट मत करिए उनको छोड़िए मत। उनके वजह उनके बगैर आप आज उस जगह पे नहीं होते जहाँ पे हो अभी। ओके बहुत सारे शानदार नेटवर्कर्स जो थे जो कि धीरे हो गए या फिर रिटायर या फिर स्विच ऑफ हो गए चाहे कोई भी कारण से लेकिन उनके फाउंडेशन की वजह से हम अभी खड़े हैं। क्या मैं क्या मेरी बात समझ रहे हो दोस्तों? तो अपने डाउनलाइंस को हमेशा रिस्पेक्ट आदर करिए राइट चाहे वो ब्लू डायमंड मैक्स आउट हो या फिर चाहे वो you know दो दो सौ पचास डॉलर भी नहीं कमा पा रहे हैं राइट आपको अलग तरीके से ट्रीट करने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप you know जितना समय आप दोगे एक ही चीज़ में आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो कि जो समय आप दे रहे हो वो दोनों हो सकता है अलग। शायद ब्लू डायमंड मैक्स आउट ज़्यादा समय आपका रिक्वायरमेंट होगा लेकिन वो जो पर्सन है जो कि 250 डॉलर कमाने में स्ट्रगल कर रहा है कम समय लगना चाहिए राइट और कभी कभी हो सकता है इसका विपरीत भी देना पड़े लेकिन हमेशा रिस्पेक्ट से बात कीजिए अपने डाउनलाइंस राइट हो सकता है कोई अगर आज 250 डॉलर कमा रहा है हो सकता है कि कल वो you know पच्चीस हज़ार you know भी कमा सके। मैंने ये देखा है और इस तरह से मैंने अपना टीम बिल्ड किया है राइट तो आप उनको जज मत करिए उस समय के लिए आप उनको रिस्पेक्ट करिए कि उनका लंबे समय तक आपके साथ रहेंगे वो राइट आपके साथ। और फंडामेंटली आप अपना टीम को बिल्ड कर पाओगे ओके कंसिस्टेंटली एक्सप्रेस करते हुए कम्युनिकेट करते हुए जो कि है ईमानदारी का मैसेज राइट और ये फंडामेंटली ज़रूरी है। मैं ईमानदार हूँ जापा और दातो श्री के पास राइट चाहे कोई भी कारणवश। और मैं you know हर चीज़ बोल सकता हूँ। और मैं जानता हूँ कि वो भी लॉयल है वो भी ईमानदार है मेरे तरफ से राइट और वो प्रूव कर चुके हैं पच्चीस सालों में। वो सच्चाई से हर चीज़ को you know निभाया उन्होंने, प्रॉमिस हर वादों को पूरा किया है। अगर आपको आपको बढ़िया टीम बिल्ड करना है तो आपको वो पर्सन बनना पड़ेगा, वो बंदा बनना पड़ेगा कि वो एक पॉजिटिव एनर्जी लेके चले पूरे कमरे में, सबसे ज़्यादा पॉजिटिव, राइट, सबसे ज़्यादा पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक बंदा। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि चीफ आपको रियलिस्टिक बनने की ज़रूरत है, बुल शुगर सुनने की जरूरत नहीं है। 99% वो जो मोरन्स है जो कि रियलिस्टिक या फिर सोच रहे कि नहीं ऐसे सोचना है, वो स्ट्रगल कर रहे हैं। मैं पॉजिटिव हूँ सारे चीज़ों के लिए, राइट, सबसे ज़्यादा एनर्जी है, मैं सबसे ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक साइकोटिक बंदा हूँ इस सारे कमरे में, राइट। क्या मेरे भाई समझ रहे हैं दोस्तों? ये मेरा मंत्र है ज़िंदगी का। और जिस मिनट आप एक मोमेंट अपने अंदर ले आओ नेगेटिविटी का, ओके, एक क्विक सैंड की तरह है, वो आपको खींच लेगा अंदर। तो मैं उस क्विक सैंड के ऊपर रहता हूँ, मैं ऐसे दुनिया में रहता हूँ जहाँ पे हर चीज़ पॉजिटिव है, राइट, ओके, कि एकदम ख़राब सिचुएशन में भी, क्राइसिस में भी आप एक अपॉर्चुनिटी खोजोगे, राइट, एकदम अंधेरे के दिन में भी आप सितारा देख पाओगे। और इस तरह से दातो श्री ने मुझे ट्रेन दिए और आपको एक सबसे ज़्यादा एनर्जी, सबसे पॉजिटिव एनर्जी लेके चलने की ज़रूरत है। और उस तरह से आप एक अट्रैक्टिव बंदे बन सकते हो जो कि आपकी टीम का पार्ट बनने का सोचेंगे। कोई बंदा एक नेगेटिव मोरन के पास जाने का सोचता नहीं है, कभी भी कोई बंदा ऐसे हैंग आउट नहीं करना चाहता है जो नेगेटिव है। हमेशा पॉजिटिव एनर्जी के पास लोग you know आना चाहते हैं, फन, एक्साइटमेंट, ओके, वो अट्रैक्ट करता है लोगों को। और फाइनली ऑलराइट, एडिफाई, एडिफाई, आप अपने टीम मेंबर्स को एडिफाई कीजिए। कभी-कभी एक छोटा सा अचीवमेंट के लिए भी उनको एडिफाई करने का ज़रूरत है, उनको रिकॉग्नाइज करने का ज़रूरत है। और कभी-कभी जो बहुत ज़्यादा ग्रेट अचीव कर चुके हैं उनको भी रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है। Edify down, edify up, consistently, लगातार। आपने अपना एडिफिकेशन के बारे में मत सोचिए, आप अपने अपलाइन को एडिफाई कीजिए, आप द वी दातो श्री चापा को एडिफाई कीजिए, बस लोग आपको एडिफाई करेंगे, राइट। और रिकग्निशन दीजिए लोगों को, अपने टीममेट्स को। इस तरह से आप बढ़िया और बड़ा टीम बिल्ड करोगे, ओके। कभी कभी छोटा सा एक वर्ड कि you know great job, उनके पीठ में थपथपी भी बड़ा चीज़ है। हाँ, लेकिन कभी कभी ज़्यादा मत कीजिए, हो सकता है कि वो जीरो सिक्स जीरो सिक्स कमा रहा है तीन साल से, हो सकता है कि बेस्ट फैंटास्टिक सबसे बढ़िया बंदा हो आप, ये झूठ है। लेकिन अगर वो कंसिस्टेंटली प्रेजेंटेशन दिखा रहा है कोई बंदा, या फिर जो अपना टी ए टी बार बार हिट कर रहा है, हो सकता है वो ईमानदारी से अपना काम कर रहा है, वो वॉरियर है, बस उसको समझिए, राइट। और यही लोग को ज़रूरत है कि जो दुनिया है you know एक बहुत क्रिटिकल है और नेगेटिव है और ये डार्क है और you know दुखद दुखदाई है, लेकिन अगर आप उनको अप्रिशिएट करते हो, उनको रिकग्नाइज करते हो, राइट, और ये सर सारे चीज़ को अगर आप अपने प्रैक्टिस में लाओ तो एक फैंटास्टिक टीम बिल्ड करोगे जो आपके साथ रहोगे अच्छे समय पे भी, राइट, लेकिन you know tough time से भी आपके साथ रहेंगे। एग्जैक्टली टीम के तरह जो दातो श्री और जापादास ने बिल्ड किया था, राइट। और मैं आपका अपना चीफ वापस आ चुका हूँ मलेशिया में, वीक नंबर 24। बिल्ड कीजिए अपना टीम को ज़्यादा मजबूती मजबूती के साथ, अपने दिल को you know positive के साथ लेके चलिए, अपने क्लैरिटी लेके चलिए कि कहाँ जाना है, लीड बाय एग्जाम्पल करिए और सबको कॉन्फिडेंस दीजिए अपने लोगों को कि आप उनके साथ रहोगे, ओके, टीम के हिसाब से। और एक बढ़िया टीम बिल्ड करो, क्योंकि सक्सेस का एक ही आंसर है, आप आप नहीं। आप हो सकता है बहुत अच्छा हो, स्ट्रांग हो, वो सारा चीज़ नो मैटर नहीं करता है। एक ही आंसर है आपके सक्सेस का कि आप कितना बढ़िया टीम आप बिल्ड कर रहे हो, ओके, कितना स्ट्रांग आपका टीम, राइट, कितना ईमानदार आपका टीम है, कितना भरोसा करते हैं आपके ऊपर वो, और कितना भरोसा आप करते हो उनके ऊपर। और अल्टीमेटली अगर आपको एक वो बुलंदी को छूना है, आप अकेला नहीं पहुंच सकते, आपको एक टीम की ज़रूरत है। लव यू दोस्तों।